हेलो दोस्तों, welcome to new video. उम्मीद करते हैं आप सभी बहुत ही अच्छे होंगे। दोस्तों आज की इस वीडियो में बात करने वाले upcoming FZ S V four के बारे में, जो कि इंडियन मार्केट में काफ़ी दिनों से अपकमिंग है। और भाई मुझे ऐसा लगता है कि अब ये बाइक आपको इंडियन मार्केट में देखने को मिल सकती है। दोस्तों आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं कि इस बाइक में आपको क्या क्या चेंजेस देखने को मिलते हैं। दोस्तों एफजेड इंडियन मार्केट की भले ही आपको अभी जो कम सेलिंग देखने को मिले, अभी लोग भले ही इस बाइक को ज़्यादा पसंद नहीं करते हैं क्योंकि बाइक में कुछ ज़्यादा अपडेट नहीं किया इन्होंने अपनी तरफ से यामाहा वालों ने, लेकिन एक टाइम था भाई जो कि एफजेड का जलवा था अपने टाइम पे। लेकिन फिलहाल अभी तो ये बाइक की सेलिंग भी उतनी ज़्यादा नहीं हो रही क्योंकि यामाहा ने इसमें काफ़ी अपडेट करने की ज़रूरत है जो नहीं किया, बट आने वाली एफजेड में अपना we four में काफ़ी अच्छे अपडेट आपको देखने को मिल सकते हैं। तो चलिए दोस्तों आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं, बात करते हैं FZ S V four के बारे में। अगर चैनल पर पहली बार आए तो सब्सक्राइब कर लेना, बेल के आइकन को ऑन कर लीजिएगा ताकि ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो के नोटिफिकेशन भी आप तक पहुंचते रह सके एंड आप मेरे वीडियो से अपडेट रह सके। तो चलिए दोस्तों आज की इस इंटरेस्टिंग वीडियो को शुरू करते हैं, बात करते हैं upcoming FZ S V four के बारे में। सबसे पहले दोस्तों बात करेंगे कि इस बाइक के चेंजेस के बारे में, कि इस बाइक में आपको क्या-क्या चेंजेस देखने को मिल सकते हैं जो कि मेरे हिसाब से बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रखता है। और जो मैं आपको चेंजेस बताने वाला हूँ दोस्तों वो आपको बता दूं कि वो भाई इंपॉर्टेंट भी रखता है और यामाहा भी अपनी तरफ से अपनी तरफ से दे सकता है, इसके चांसेस बहुत ज़्यादा है। सबसे पहले चेंजेस के बारे में बात करें दोस्तों तो ऑब्वियसली बात है वो है दोस्तों इस बाइक की पावर। अभी आपको इसमें काफ़ी कम पावर देखने को मिलती है। इंडियन मार्केट में जितनी भी बाइक्स है, मतलब मतलब अभी 150 या 160 सेगमेंट में सभी बाइक्स के कंपैरिजन में इस बाइक में जो पावर मिलती है वो सबसे कम देखने को मिलती है। इस बाइक में आपको ओनली लगभग 12.4 के आसपास का पीएस पावर देखने को मिलता है। और भाई अभी इंडियन मार्केट में जितनी भी 150 या 160 की सेगमेंट है सब में ज़्यादा पावर आपको देखने को मिलेगा और इस बाइक में पावर जो है वो काफ़ी कम देखने को मिलेगा। तो दोस्तों मेरे हिसाब से यामाहा सबसे पहले चेंज करने वाला है, अपडेट करने वाला है, वह है दोस्तों इस बाइक की पावर। मुझे ऐसा लगता है दोस्तों इस बार यामाहा आप लोगों को इस बाइक में अराउंड और मेरे हिसाब से कम से कम 16 BHP, 16 BHP के आसपास का जो पावर है वो दे सकता है और मेरे हिसाब से वो काफ़ी इंपॉर्टेंट भी रखता है। अगर यामाहा इतनी पावर नहीं दिया तो फिर ये बाइक बहुत ही कम पावर के साथ में लगेगी और ये पावर तो बढ़ाना ही पड़ेगा। तो सबसे पहला जो चेंज होने वाला है वो चेंज होने वाला है इस बाइक की पावर में, और बाइक में पावर काफ़ी इंक्रीज कर सकता है यामाहा। बात करें दोस्तों नेक्स्ट अपडेट के बारे में तो वह है दोस्तों सबसे इंपॉर्टेंट, और आप लोग अच्छी तरीके से जानते हो इस बाइक का लुक। अब इस बाइक को लुक को लेकर थोड़ा सा ज़्यादा यहाँ पे मुझे कंफ्यूजन है कि क्या यामाहा इसके लुक में काम करेगा या नहीं करेगा। देखिए डिज़ाइन को लेकर यार मुझे ना थोड़ा सा कंफ्यूजन है कि यामाहा इसके डिज़ाइन में काम करेगा या नहीं करेगा। इसके चांसेस ना मुझे लग रहे हैं कि थोड़े से कम है। इसीलिए कम है क्योंकि दोस्तों आपको पता है कि यामाहा एम टी फिफ्टीन में डिज़ाइन में कोई चेंज नहीं किया, थोड़े से अपडेट करके उस बाइक को इंडियन मार्केट में उतारा। तो हो सकता है दोस्तों यामाहा इसके साथ भी ऐसा कर सकते हैं कि भाई यही करेंगे ये लोग, थोड़ा सा चेंज कर देंगे, अब डिज़ाइन दे देंगे, नया कलर ऑप्शन दे देंगे और इंडियन मार्केट में ला देंगे। तो मेरे को लगता है कि डिज़ाइन में जो चेंजेस है वो थोड़े से इसके चांसेस कम है, लेकिन अगर भाई यामाहा करता है तो फिर अच्छी बात है। बात करें दोस्तों नेक्स्ट अपडेट के बारे में इस बाइक की, जो कि मेरे हिसाब से बहुत दिनों से इंपॉर्टेंट है, और वो है दोस्तों इस बाइक का इंस्ट्रूमेंट कंसोल।
अब मुझे लगता है दोस्तों इस बाइक का जो स्पीडोमीटर है यामा को थोड़ा सा चेंज करना चाहिए और नया स्पीडोमीटर जो है वो इंडियन मार्केट में लाना चाहिए। हालांकि वो अभी जो स्पीडोमीटर है वो भी काफ़ी अच्छा है, लेकिन यार फीचर्स है नो डाउट, बट ना लगता उतना अच्छा नहीं है। जैसे मैं हमेशा कहता हूँ मैं मतलब चीज़ें अच्छी होने के साथ साथ अच्छी दिखनी भी चाहिए, क्योंकि जितनी अच्छी दिखेगी उतना अच्छा भाई इंप्रेशन लाएगी, ऑब्वियस सी बात है। तो ये भी चीज़ जो है वो थोड़ा सा इंपॉर्टेंट रखता है, जो कि मेरे हिसाब से यामा को ये चीज़ समझनी चाहिए। बात करें दोस्तों नेक्स्ट अपडेट के बारे में, तो वह दोस्तों इस बाइक की ब्रेकिंग इंप्रूवमेंट। अब इसके जो चांसेस है वो बहुत ज़्यादा है। यामा चाहता है कि भाई इस बाइक में आपको बहुत ही बेटर वाले जो है ब्रेकिंग सिस्टम देखने को मिल जाए। अभी जो मिलते हैं वो उतने बेटर मेरे हिसाब से नहीं है, और इसमें single channel antilock braking system मिलता है। हालांकि नई वाली में भी सिंगल चैनल एबीएस ही मिलेगा, डुअल चैनल एबीएस के चांसेस तो कुछ नहीं है, लेकिन ऑब्वियसली बात है दोस्तों कि ब्रेकिंग इंप्रूवमेंट जो है यामा कर सकता है, और इसके जो कैलिपर है इसमें थोड़े से और अच्छे वाले कैलिपर यूज़ कर सकता है। बात कर ले दोस्तों नेक्स्ट अपडेट के बारे में, तो वह दोस्तों बाइक का ग्राफिक एंड कलर ऑप्शन। अब ऑब्वियसली बात है दोस्तों नए ग्राफिक एंड नए कलर ऑप्शन तो आपको बाइक में मिलेंगे, और मुझे ऐसा लगता है दोस्तों जितने भी बाइक्स होती है, मतलब जितनी भी कंपनी होती है, जब भी कोई चेंज करती है तो ग्राफिक एंड कलर ऑप्शन में ज़रूर काम करती है, क्योंकि ऑब्वियसली बात है ग्राफिक एंड कलर ऑप्शन में चेंज होने के बाद ही हमें ये चीज़ समझ में आती है कि ये चीज़ नहीं है। बात कर ले दोस्तों नेक्स्ट अपडेट के बारे में इस बाइक के बारे में, तो वह है दोस्तों मेरे हिसाब से भाई बहुत ही इंपॉर्टेंट अपडेट, क्या यामा इस बाइक में यूएसडी फॉक्स सस्पेंशन देगा। अब इसके जो चांसेस है वो थोड़े से कम है, क्योंकि यामा इस बाइक को कम प्राइस में इंडियन मार्केट में रखना चाहता है। अगर यामा इसमें प्राइस बढ़ाएगा तो ऑब्वियसली बात है यार फिर यूएसडी फॉक्स सस्पेंशन लग सकते हैं, लेकिन फिर प्राइस बढ़ाने के बाद ये एम टी फिफ्टीन के आसपास पहुंच गई तो बहुत दिक्कत है। हालांकि उतना नहीं जाएगी, बट हाँ प्राइस तो बढ़ेगी। यामा इसको हमेशा वैल्यू फॉर मनी रखने की सोचा है एनी टाइम, हर समय। अब देखते हैं दोस्तों क्या होता है, लेकिन मेरे हिसाब से तो यूएसडी फॉक्स सस्पेंशन नहीं आएगा। बाकी कॉमन अपडेट आपको बाइक में मिल जाएंगे। बात कर ले दोस्तों लॉन्च डेट एंड प्राइस के बारे में, तो हो सकता है कि आने वाले चार से पाँच महीने के अंदर यामा इस बाइक में अपडेट कर सकता है और अगर मतलब ला सकता है। और अगर बात कर ले दोस्तों प्राइस के बारे में, तो अभी जो अवेलेबल है उसके कंपेरिजन में अराउंड टेन थाउजेंड रुपीज़, दस हज़ार रुपये के आसपास तक का प्राइस बढ़ सकता है। बाकी कौन कौन इस बाइक का वेट कर रहा है भाई, कमेंट करके नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। उम्मीद करते हैं आपको एक छोटी सी इंटरेस्टिंग वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी लाइक करना, चैनल पे पहली बार आए सब्सक्राइब कर लेना, बेल के आइकन को ऑन कर लीजिएगा ताकि ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो के नोटिफिकेशन भी आप तक पहुंचते रह सकें एंड आप मेरे वीडियो से अपडेट रह सकें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। लव you all, जय हिंद, वंदे मातरम।